दोजमरा की जरूरतों को पूरा करने के लिए रिटेल शॉप का स्कोप बहुत जादा है। कस्टमर्स की डिमान को देखते हुए लोग इस बिजनस से अच्छा खासा मुनाफ़ा भी कवा रहे हैं। और वहां खड़े डीफ फ्रीज और ग्लास डूर वाले फ्रीज वहां लगे एसी, काउंटर, रैक्स, बिल्डिंग सिस्टम, वर्कर आदी को देखकर हासिल कर सकते हैं। इससे आपको ये आइडिया मिल जाएगा कि ये बिजनस आपके बजट में आता है या नहीं। यदि आपके बजट में आता है और इस बिजनस को शुरू करने के लिए पका इरादा बना लिया है, तो फिर आप अपने बिजनस को प्लान कर सकते हैं। बिजनस प्लान बनाना ज़रूरी। इस बिजनस प्लान में शामिल करें। अच्छी लोकेशन पर अपनी शॉप तलाशें। बिजनस प्लाने के साथ ही आप अपने मन पसंद बिजनस के लिए एक दुकान या शॉप की खोच करें। बैसे एक्सपर्ट किराई ये है कि इस तरह के बिजनस में मारकेट में चलते हैं। जहां पर कस्टमर्स आते जाते रहते हैं वहां आपको कस्टमर्स के लिए महिनत नहीं करने पड़ती। लेकिन इन एरियास में दुकाने काफी महगी होती हैं। यदि आप अफोर्ड कर सकते हैं तो चीक वरना इसके लिए एक दूसरा विकल्पी है कि किसी बड़ी कॉलनी में इस तरह की दुकान या मिनीमाच खोल सकें। शॉप सेलेक्ट करने के बाद आपको लैंडलोट से एक रेंट एग्रिमेंट बनवाना है जिसमें किराय आदी सब कुछ लिखा होता है। ये रेंट एग्रिमेंट आपकी दुकान या फिर्म का एड्रेस प्रूफ के रूप में काम करता है। अपनी शॉप को किस तरह से डेकॉरेशन कराएं। कौन कौन से लेने होते हैं जरूरी सबसे पहले आप अपनी वीटेयल शॉप के नाम को रिजिस्टर तरह लें। उसके साथ ही आप जिस्टी नंबर ले लें। हाला कि शुरू शुरू में जिस्टी नंबर की जरूरत नहीं पड़ेगी लेकिन बिना किसी जंचट की ऑनलाइन मिलने वाले जिस्टी नंबर को लें। तो आप पूरी तरह निश्चित होकर अपना काम कर सकेंगे। इसके लावा आपको लोकल हेल्ट डिपार्टमेंट से भी लाइसेंस लेना होगा लीगल प्रोसेस को पूरा करने के लिए आपको में में तीन डॉक्रिमेंट्स लगते हैं। एक आईडी प्रूफ जो आधार कार्ड या वोटर आईडी कार्ड हो सकता है। आपकी फोर्म का रेजिस्ट्रेशन और दुकान का एड्रेस प्रूफ जरूरी है। यदि आपकी अपनी शॉप है उससे जुड़े मालिकाना हक के दस्तावेज और यदि किराय पर हैं तो रेंट एग्रिमेंट के साथ लैनलोट का बिचली का बिल आदी लगेगा। इसके बाद आपको अपनी शॉप के लिए सामान खरीबने की प्रॉसेस से शुरू करने चाहिए। चाहे तो आप विभीन ब्रैंडिट कमपनियों की होल सेलर या डीलर जो भी आपको सही लगे उससे संपर करके और सामान खरीज सकते हैं। आज के ज़माने में मल्ची प्रॉडेक्ट वाली अनेक कंपनीज हैं जो एक साथ साथ कई डेली नीज्स के प्रॉडेक्ट आपको सप्लाइ कर सकते हैं। सामान की लिस्ट बनाएं, कम होने वाले सामान को रोज लिखें। अपनी शॉप में आप अपने हिसाब से प्रॉडेक्ट वाला प्रॉडेक्ट सामान स्टोर करें। इसके लिए आपको सबसे पहले सामान के एक लिस्ट बनानी होगी। इससे आपको आसानी से मालूम हो जाएगा कि कौन सा इंपोर्टन सामान आपकी नज़र से चूप गया है। इसके बाद आप अपनी शॉप को शुरू करतेते हैं और कस्टमर की डिवांट के बाद पता चलता है कि ये सामान शॉप में नहीं है। उसको तुरंट नोट करें और जितनी जल्दी हो सके मंगा कर रख लें। इस तरह से करें शॉप की ओपनिंग। अब आप अपनी शॉप की शुरुआत कैसे करें कि आपको पहले ही दिन अच्छी से अच्छे कस्टमर आ सकें और जादा से जादा सेल हो सकें। साथ ही आपको profit हो सके, इसके लिए आपको सबसे पहले इस बात पर विचार करना चाहिए, कि दुकान की opening किसी त्योहार सीजन आदी से कुछ दिन पहले कराई जाए, शौप की opening से पहले आपको अपनी target market यानि आपकी range में आने वाले customers के बीच प्रचार करने के लिए pamphlet distribute करा आए, या उनके घरों में डलवाए, इन pamphlet में opening के समय कुछ दिनों के लिए special offer की भी पेशकर्श करें, साथ ही दुकान को specially decorate कराए, तांकि दूर से customers की नजर आपकी shop पर पढ़े और उसे देखने के लिए भारे संख्या में लोग आए, इसका बहुत लाब मिलेगा, कम से क बजट में भी खोली जा सकती है shop, अब बात आती है कि क्या ये retail shop का का काम केवल पैसे वाले ही लंबी चोड़ी रकम करके शुरू कर सकते हैं, जी नहीं, बिल्कुल ऐसा नहीं है, ये काम हर तरा के देखते कर सकते हैं, इस retail shop को केवल mini-mart के रूप में नहीं खुला जा सकता बलकि इसे गाउं, देहाद, कस्मों, शेहरों की गलियों में भी छोटे लेवल पर खोला जा सकता है, जहां पर आपको mini-mart की तरह ताम जाम की जरूरत ना पड़े, आप अपने बजट के अनुसार ही दुकान, तलाशें और थोड़ी सी पूझे लगा कर काम शुरू कर सकते हैं, आई यह बात करते हैं कि retail shop खोलने में कम से कम कितनी लागत आती है, यदि गाउं देहाद, शेहरों की गलियों में खुलने वाले छोटी retail shop की बात करें, तो यह business 50,000 से लेकर एक लाग तक शुरू किया जा सकता है, लेकिन यदि आप mini-mart की बात करें, तो कम से कम 4 लाग उपए से ये काम शुरू किया जा सकता है, इसके उपर की कोई सीमा नहीं है, आप अपनी ख्रता की नुसार चाहे जुतना लगाएं, shop खोल सकते हैं, अब बात शुरू करते हैं कि आपको इस business में profit कितना है, इस business में मुनाफ़ा आपकी management पर निर्भर करता है, आप किस तरह से खर्च करते हैं या पैसा बचाते हैं, एक्सपर्ट की रायमाने तो इस business में 10-15% तक की बचत होती है, यानि आपको इतना मुनाफ़ा मिल सकता है, मुनाफ़ा कम हो तो साइट बिजनस पर ध्यान दे, आप अपने business को आगे बढ़ाने के लिए अपने शुत्र के 5 km की दा करना होगा, इस तरह से आपको शौप पर बैठे ही customer मिल जाएंगे, इसके लिए आपको एक website बनानी होगी और उस website का अपने शित्र में प्रचार करना होगा, कैसे वरकर शौप में रखें? यदि आप छोटी retail shop खोल रहे हैं, तो आपको कम से कम एक helper की आविशकता होती है, जब भी सामान खरीदने या किसी अन्य काम से इधर-उदर जाना पड़े, तो वो helper उस समय आपकी shop को संभाल सकें, यदि minimart खोल रहे हैं, तो आपको कम से कम दो helper चाहिए, जो shop में आने वाले ग्राकों को deal कर सकें, billing कर सकें, इसके आपको ऐसे helper रखने चाहिए, जो देखन कारी रखें, ऐसे helper से आप shop में तो काम करा ही सकते हैं, साथ ही आप उनसे home delivery भी करा सकते हैं.